अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह जी हम भी बिल्कुल ठीक हैं। तो आज मैं आपके लिए बहुत ही मज़ेदार से एक रेसिपी लेके आई हूँ और बहुत ही झटपट और मिनटों से बनने वाली है। और जल्दी से आप आ जाएँ मेरे चैनल पर, वीडियो को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें मेरे चैनल को। तो चलिए जी रेसिपी की तरफ चलते हैं।
तो यहाँ पर जी हमने एक पैन ले लिया है, कढ़ाई ले ली है, उसके अंदर हमने हाफ़ कप के करीब हमने ऑयल ऐड करना है। तो ऑयल हमने ऐड कर दिया है। ऑयल को हम गर्म होने का वेट करेंगे। जैसे ही हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा तो फिर हम इसमें ऐड करेंगे प्याज। तो ऑयल हमारा तकरीबन मीडियम फ्लेम पर जो था वो हो चुका था गर्म। अब हमने इसमें एक दरमियाने साइज़ का प्याज ऐड किया है। तो प्याज को हमने लाइट ब्राउन रखना है। जिस तरह हम चावलों का प्याज लाइट ब्राउन करते हैं, सेम उसी तरह से हमने प्याज को लाइट ब्राउन करना है। जैसे ही हमारा प्याज लाइट ब्राउन हो जाएगा तो फिर हम अगले स्टेप की तरफ चलेंगे। तो यहाँ पर तकरीबन हमारा प्याज लाइट ब्राउन हो चुका था। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे लहसुन के जवे और टमाटर और सब्ज़ मिर्चें। इस तरह से हमने कट करके डालनी है। चॉप किया किया हुआ हमने लहसुन ऐड करना है। लहसुन का पेस्ट नहीं ऐड करना, हमने इसी तरह से चॉप किया हुआ ऐड करना है। तो इसको हमने तकरीबन पाँच से दस मिनट के लिए अच्छे से भून लेना है ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए और इसकी बुनाई हो जाए, इसका कच्चापन जो है वह दूर हो जाए। तो अब हमने बहुत ही तकरीबन पाँच से दस मिनट भूनने के बाद हम जैसे ही ऑयल छोड़ देगा, मसाला हमारा ऑयल छोड़ देगा, तो फिर हम इसमें ऐड करेंगे स्पाइसेस। तो यहाँ पर मैंने हाफ़ टेबल स्पून ज़ीरा ऐड किया है और उसके बाद हम ऐड करने वाले हैं इसमें नमक। हाफ़ टेबल स्पून ज़ीरा जो है वो आपने लास्ट में ऐड करना है, इससे इसका टेस्ट जो है वो दोबाला हो जाता है। तो अब इसमें हमने वन टेबल स्पून ऐड किया है नमक, वन टेबल स्पून ऐड किया रेड चिली पाउडर और वन टेबल स्पून ही हम इसमें हल्दी ऐड करेंगे। हल्दी बिल्कुल स्किप नहीं करनी, हल्दी जो है वो मोस्ट फेवरेट है क्योंकि यहाँ सवैयों में जो हल्दी होती है ना वो बहुत ही अच्छी लगती है। और अच्छा हम बना रहे हैं सवैयाँ, namkeen seviyan जो कि गर्मियों के कह लें कि स्पेशल सौगात है। अगर आपको कुछ समझ नहीं ना आ रहा कि आज क्या पकाएँ तो आप फिर दोपहर के टाइम सेवैयाँ बना के मेरे कहने पे एक बार बना के देखिएगा। आपने रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है, रेसिपी अच्छी लग रही हो तो उसको लाइक भी कर देना है। जैसे ही हमारा मसाला भुन जाएगा तो हम इसमें पोटैटो ऐड कर देंगे। पोटैटोज़ भी इसमें बहुत अच्छे लगते हैं क्योंकि बच्चों के भी फेवरेट होते हैं और बड़ों के भी फेवरेट होते हैं। तो जैसे ही हमारे पोटैटोज़ को हमने अच्छे से भून लेना है और थोड़ी देर के लिए ना इसको कवर करके रख देना है ताकि हमारे ये पोटैटोज़ जो है ना वो गल जाए। तो जैसे ही हमने ऐसे थोड़ी देर के लिए कवर करके रख देंगे ताकि पाँच दस मिनट तक ये कवर हो, हो गल जाएंगे। तो फिर हम जैसे ढक्कन उठाएंगे तो ये गल चुके होंगे तो हम इसमें ऐड कर देंगे पानी। तो पानी मैंने इसमें डेढ़ ग्लास ऐड किया है, एक पैकेट सेवैयाँ का था और उसमें मैंने डेढ़ ग्लास पानी ऐड किया है। तो पानी जैसे ही हमारा पकना शुरू हो जाएगा तो फिर हम इसमें ऐड कर देंगे सेवैयाँ। तो अभी हमारा पानी जो है ना मैंने अभी डाला है, पाँच दस मिनट तक लो फ्लेम पे हमने पानी को पकाना है। तो जैसे ही बबल्स बनना स्टार्ट हो जाएंगे पानी में तो फिर आपने इसके अंदर ऐड कर देनी है सेवैयाँ। यहाँ पर बबल्स बनना स्टार्ट हो चुके थे तो मैंने अब इसके अंदर ऐड कर दिया सेवैयाँ। सेवैयाँ ऐड करने के बाद फिर आपने इसको नॉर्मल हाथ से हिलाना है, सेवैयाँ तोड़नी नहीं है, नहीं तो फिर वो ना सही तरह से आपकी पकेगी नहीं। तो यहाँ पर फिर मैंने लाइटली इसको तकरीबन दो से तीन मिनट लगे थे, ये सारी जो थी ना वो कवर हो चुकी थी, पानी के अंदर चली गई थी। आहिस्ता आहिस्ता ये खुद ही ना नरम होती जाएँगी और नीचे से जो है ना खुद ही ऊपर से ना नीचे चली जाएँगी। बस आपने इसको लाइटली लाइटली बस इतना चम्मच चलाना है तो ये सारी माशाल्लाह से कवर होके ना हो जाएँगी, नीचे चली जाएँगी। तो ये देखें, इस तरह से नीचे से पकती जाएँगी और पानी इनका ऊपर आता जाएगा तो बहुत ही ईजीली ये जो है ना वो पक जाएँगी। तो यहाँ पर ये देखें, पानी तकरीबन इसका थोड़ा सा रह गया था, तकरीबन हमने सारा पानी इसका खुश्क करना है। तो पानी खुश्क करने के बाद फिर हम इसको लगा देंगे दम पर। तो यहाँ पर तकरीबन इसका पानी जो था ना वो खुश्क होने ही वाला था। तो यहाँ पर जी इसका पानी इस तरह से बस खुश्क होने ही वाला था तो फिर जैसे इसका पानी खुश्क हो जाएगा ना तो फिर हम इसको दम पे लगा देंगे। पानी इसका खुश्क हो चुका था, अब हमने इसको कवर करके रख देना है। लाइट सी इसकी आँच कर देनी है, बिल्कुल लो आँच कर देनी है। तकरीबन पाँच से सात मिनट लगेंगे तो ये बन के जो है ना वो रेडी हो जाएँगी। ये देखें। तो यहाँ पर जी जब पाँच से सात मिनट गुजरने के बाद जब मैंने ढक्कन उठाया तो हमारी सेवइयाँ जो थी वो बिल्कुल रेडी थी। ये देखें, माशाल्लाह से बहुत अच्छे तरीके से रेडी हुई थी। ये देखें, और अब हमने इसको डिश आउट करने के लिए डिश निकालनी है या कोई बाउल लेना है या कोई डिश लेना है। तो यहाँ पर मैंने एक डिश के अंदर इसको डिश आउट कर लिया है। तो अब इसको ऊपर से डेकोरेट करने के लिए आप कुछ भी लगा सकते हैं, मायोनीज़, केचअप्स, कोई भी सॉस लगा सकते हैं। मैंने मायोनीज़ और केचप का सॉस लगाया इसके अंदर, तो उसके ऊपर सॉरी, तो ये हमारी जो थी ना डिश हमारी रेडी हो चुकी थी। और ये थी जी हमारी आज की स्पेशल सी वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसको लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें मेरे चैनल को, और नई और अच्छी रेसिपी देखने के लिए वीडियो को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।